हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी फिंगर्स काफ़ी थिक नज़र आ रही हैं। सभी फिंगर्स के ऊपर आपको कुछ सीधी खड़ी रेखाएं भी नज़र आएंगी, कुछ इस तरह की रेखाएं जो आप इनकी फिंगर्स के लोअर और मिडिल फैलेंजेस के ऊपर देख पाएंगे। ऐसी रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी मिलनसार स्वभाव का रहने वाला है। ऐसे व्यक्ति दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाले होते हैं, काफ़ी अच्छी नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है। फिंगर्स की थिकनेस आप यहाँ से देख सकते हैं, जिसकी वजह से नेटिव की एनर्जी एंड स्टेमिना काफ़ी बेहतर रहता है। अगर हम लेंथ की बात करें तो आप देखेंगे इनकी तर्जनी उंगली इनकी सूर्य फिंगर के मुकाबले थोड़ी शॉर्ट नज़र आ रही है। इस तरह की गुरु फिंगर का होना नेटिव को प्रवास करवा सकता है, ऐसे व्यक्ति को अपने घर से, अपने जन्म स्थान से दूर किसी दूसरी जगह पर जाकर रहने के चांसेस भी मिलते हैं। ओवरऑल काफ़ी अच्छी इनकी तर्जनी उंगली यानी गुरु की फिंगर नज़र आ रही है। इस तरह की बृहस्पति फिंगर का होना नेटिव को नॉलेजेबल बनाता है। काफ़ी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज़ भी ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं और ऐसे व्यक्ति काफ़ी आध्यात्मिक होते हैं, स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं। अगर हम बात करें इनकी शनि फिंगर की, आप यहाँ पर देखेंगे बिल्कुल स्ट्रेट और बहुत ही अच्छी लंबाई में इनकी शनि फिंगर आपको नजर आएगी। शनि फिंगर का स्ट्रांग होना इंडिकेट करता है कि नेटिव बहुत ही मेहनती नेचर का रहने वाला है। एक डिसिप्लिन्ड पर्सनालिटी, एक अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की ऐसे व्यक्ति कर पाते हैं। अगर इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे सूर्य फिंगर लेंथ में इनकी तर्जनी से अधिक नजर आ रही है और बिल्कुल स्ट्रेट है। इस तरह की सूर्य फिंगर का होना नेटिव को काफ़ी क्रिएटिव नेचर का बनाता है, काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं। इस तरह की सूर्य फिंगर होने से नेटिव थोड़ा रिस्क टेकर भी होता है, अपने जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराता और कई बार तो अपनी धन से जुड़ी जो इन्वेस्टमेंट्स हैं उनमें भी रिस्क ले बैठता है, अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर देता है जहां पर लॉस की संभावनाएं हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, उनमें भी ऐसे व्यक्ति की रुचि देखी जा सकती है। इनकी सबसे छोटी फिंगर यानी मरकरी फिंगर को चेक किया जाए तो आप देखेंगे यह फिंगर लंबाई में काफ़ी अच्छी है, लेकिन थोड़ी लो सेट होती हुई नजर आ रही है। आपको दिखाना चाहूँगा, अगर हम यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी मरकरी फिंगर बाकी की फिंगर्स जैसे सूर्य फिंगर, शनि फिंगर और गुरु फिंगर, इनके मुकाबले काफ़ी नीचे से शुरू हो रही है, लो सेट है, जिसकी वजह से नेटिव की नेचर थोड़ी शाई रह सकती है, थोड़ी हेजिटेशन वाला स्वभाव ऐसे व्यक्ति का देखा जा सकता है। अदरवाइज इनकी फिंगर की लेंथ में कोई कमी नहीं है या फिंगर लंबाई में अच्छी है, जिसकी वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी बेहतर रहते हैं। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी काफ़ी स्ट्रांग देखा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। सबसे पहले इनके गुरु पर्वत की बात की जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे इनका गुरु पर्वत का जो एरिया है काफ़ी उभरा हुआ है। बृहस्पति माउंट जिन लोगों का इस तरह से उठा हुआ रहता है, ऐसे व्यक्ति बहुत ही नॉलेजेबल होते हैं। साथ में आपको यहाँ पर एक इस तरह के घुमावदार रेखा भी नजर आएगी। इस तरह की रेखा को गुरु वलय कहा जाता है और गुरु वलय जिन लोगों के हाथ में बनता है ऐसे व्यक्ति धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं, लेकिन थोड़ी वैराग्य की भावना ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती है। ऐसे व्यक्ति दूसरों की हेल्प करने वाले होते हैं, सिंपैथेटिक स्वभाव के होते हैं और यह गुरु वलय होने से 40 की एज के बाद ऐसा व्यक्ति किसी न किसी सोशल वर्किंग ऑर्गेनाइजेशन या किसी धार्मिक संस्था के साथ जुड़ सकता है और समाज सेवा के कामों में भी रुचि दिखा सकता है। अगर हम इनके शनि पर्वत की बात करें तो शनि का एरिया फ्लैट है, यहाँ पर हाथ में शनि रेखा मौजूद है, लेकिन बीच-बीच में शनि रेखा थोड़ी कमजोर पड़ती हुई भी नजर आ रही है। आप देख सकते हैं इनके मिडल, बिल्कुल हथेली के मिडल से यहाँ से शनि रेखा शुरू होती है, यहाँ पर कुछ इस तरह के हल्के गैप्स के साथ यह रेखा आगे बढ़ रही है। यहाँ पर आकर थोड़ी सी डिम पड़ती हुई, बीच में इस रेखा में इस तरह के हल्की वीकनेस का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को समय समय पर अप्स एंड डाउन्स का सामना करना पड़ेगा। भले ही इस रेखा का होना नेटिव को काफी अच्छी तरक्की जरूर दिलवाता है, लेकिन अगर यह रेखा बीच में से कहीं से भी कट रही हो या कुछ और रेखाएं आकर इस रेखा को टच कर रही हो या बीच में कुछ गैप्स हों, तो उसकी वजह से काफी सारे अप्स एंड डाउन्स भी ऐसे व्यक्ति के जीवन में देखे जा सकते हैं। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें, आप यहाँ पर देखेंगे हल्का सा दबता हुआ सूर्य पर्वत। इस तरह का सूर्य पर्वत जिन लोगों का रहता है ऐसे व्यक्ति को समाज में यश मिलने में कठिनाई आती है। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन या रिवार्ड नहीं मिल पाता जिनका सूर्य पर्वत दब रहा हो। यश की कमी ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में महसूस होती है। ओवरऑल लंबी सूर्य रेखा का यहाँ पर अभाव नजर आ रहा है। अगर हम बात करें इनके मरकरी की, आप देखेंगे मरकरी माउंट भले ही लो सेट जरूर है, लेकिन काफी उभरा हुआ। यहाँ पर भी आपको मरकरी रेखा नजर आएगी और यहाँ पर भी एक खड़ी लाइन। इस तरह की रेखाएं हाथ में मौजूद हों तो नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन काफी अच्छा रहता है। ऐसे व्यक्ति जिनके हाथ पे मरकरी लाइंस होती हैं, अगर जॉब करते हैं तो वहां पर अपने अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स की वजह से प्रोग्रेस पाते हैं, और अगर बिजनेस में चले जाएं तो और वहां पर तो और भी बेहतर परफॉर्म कर पाते हैं। इनके हाथ में मनी ट्रायंगल की फॉर्मेशन कंप्लीट नहीं बन रही। आप देखेंगे यहाँ पर यह जो भाग्य रेखा है लगभग यहाँ तक पहुंचती हुई, यह जो माइंड लाइन है ये भी कंप्लीट है, लेकिन इनकी जो मरकरी लाइन है वो यहाँ पर थोड़ी सी कमजोर होती हुई नजर आ रही है। यह जो रेखा यह मरकरी लाइन है, यह माइंड लाइन है। आप यहाँ पर देखेंगे मनी ट्रायंगल यहाँ से और इनकी भाग्य रेखा की शुरुआत वाली साइड से यहाँ से आपको थोड़ा खुला हुआ नजर आएगा, जिसकी वजह से धन ऐसा व्यक्ति कमाता खूब है लेकिन उसको ज्यादा समय तक अपने पास रोक कर नहीं रख पाता, धन का व्यय होता रहता है, धन खर्च होता रहता है। अगर हम इनकी हार्ट लाइन की बात करें तो आप यहां पर देखेंगे हार्ट लाइन यहां पर कुछ इस तरह से एक कर्व्ड फॉर्मेशन में और आगे चलकर गुरु वलय को टच करती हुई इस तरह की हृदय रेखा हाथ में हो तो ऐसा व्यक्ति काफी आध्यात्मिक होता है, दिल से स्पिरिचुअल होते हैं ऐसे व्यक्ति। थोड़ी इमोशनल नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है जिनके हाथ में इस तरह की हार्ट लाइन मौजूद हो। यहाँ पर आप देखेंगे कुछ डाउनवर्ड ब्रांचेस इनकी हार्ट लाइन से नीचे की तरफ चलती हुई। इन रेखाओं का होना नेटिव को जीवन में कई बार इमोशनल सेटबैक्स दिलवाता है। ओवरऑल कोई मेजर इशू यहाँ पर इनकी हार्ट लाइन के जरिए नजर नहीं आ रही। काफी अच्छी हृदय रेखा आप इनके हाथ में देख पाएंगे। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ माइंड की, आप यहाँ पर देखेंगे माइंड लाइन कुछ इस तरह से लगभग इनकी हथेली के मिडिल तक पहुंचती हुई। इस तरह की रेखा का होना नेटिव को काफी प्रैक्टिकल बनाता है। बहुत ज्यादा झुकी हुई मस्तिष्क रेखा, जैसे कुछ लोगों के हाथ में यह रेखा इस तरह से नीचे झुक जाती है, ऐसी रेखा का होना या बहुत लंबी रेखा का होना ज्यादा अच्छा नहीं माना जाता। इस तरह की रेखा होने से नेटिव को आगे चलकर थोड़ी मेमोरी वीकनेस की समस्या रह सकती है लेटर एज में चलकर, लेकिन ओवरऑल ऐसे व्यक्ति जल्दी मूव ऑन करने वाले होते हैं। काफी प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है जिनके हाथ में मिडिल साइज्ड इस तरह की मस्तिष्क रेखा मौजूद हो। अगर हम बात करें इनकी जीवन रेखा की, आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो जीवन रेखा है काफ़ी अच्छी लंबाई में है और ख़ास तौर पर जीवन रेखा के अंत में आपको फिश का सिंबल बनता हुआ नजर आएगा। यह जो लाइन है यह जीवन रेखा कहलाती है। आप देखेंगे यहाँ तक इसमें से आकर कुछ एक ब्रांच बाहर की तरफ निकलकर यह जो एक चिन्ह यहाँ पर आपको बनता हुआ नजर आ रहा है, इस चिन्ह को फिश का सिंबल यानी केतु पर्वत के ऊपर बनने वाला फिश का सिंबल कहा जाता है। और जिनके हाथ पर ऐसा फिश का सिंबल नजर आए, ऐसे व्यक्ति को जीवन में कई बार अचानक धन लाभ होते हैं। इंश्योरेंस के जरिए, इनहेरिटेंस के जरिए, शेयर मार्केट या लॉटरी जैसी चीजों से नेटिव को धन का लाभ हो सकता है और ऐसा चिन्ह होना नेटिव को भाग्यशाली बनाता है। ऐसे व्यक्ति को जीवन में लंबी दूरी की यात्राएं करने का मौका मिलता है। भले ही यहाँ पर इनकी जीवन रेखा पूरी तरह से पीछे की तरफ मुड़ रही है, ऐसे व्यक्ति अपने घर से दूर ट्रैवल कर सकते हैं कुछ समय के लिए, कहीं और किसी और दूसरे कंट्री में या किसी दूसरी स्टेट में जाकर स्टे करने की संभावनाओं को इस तरह का चिन्ह बढ़ाता है और इस तरह का चिन्ह होना नेटिव को काफ़ी लकी बनाता है। ऐसा व्यक्ति जीवन में कई बार सडन वेल्थ गेन्स को एंजॉय कर पाता है। अगर हम देखें इनकी जीवन रेखा की लंबाई को, आप यहाँ पर देखेंगे लगभग इनकी बिल्कुल शुक्र पर्वत के अंत तक यह रेखा पहुंचती हुई आपको नजर आएगी। इस तरह की लंबी और स्पष्ट जीवन रेखा का होना नेटिव को अच्छी हेल्थ के साथ साथ एक लंबी आयु भी देती है। आप यहाँ पर देखेंगे कुछ बारीक रेखाएं इनकी जीवन रेखा को टच करती हुई, जिससे कुछ माइनर हेल्थ इश्यूज का सामना इनको करना पड़ सकता है, लेकिन ओवरऑल कोई यहाँ पर बहुत बड़ी प्रॉब्लम नजर नहीं आ रही। अगर हम देखें इनके शुक्र पर्वत को, तो यह जो एरिया है शुक्र का यानी वीनस का एरिया कहलाता है। इस तरह से उभरा हुआ शुक्र पर्वत जिन लोगों की हथेली में रहता है, ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में हर तरह की सुख सुविधाओं को एंजॉय करते हैं। लेकिन इस माउंट के ऊपर बहुत सारी आड़ी रेखाएं आप देख पाएंगे। इन रेखाओं का यहाँ पर होना बिल्कुल भी अच्छा नहीं माना जाता। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को अपने पारिवारिक जीवन में समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। नेटिव की मैरिड लाइफ में भी अप्स एंड डाउन्स रहते हैं, इंस्टेबिलिटी व्यक्ति को अपनी मैरिड लाइफ में फेस करनी पड़ सकती है। चंद्र पर्वत की बात की जाए तो बहुत ही स्पष्ट और क्लियर इनका मून का एरिया, यहाँ पर कोई भी नेगेटिव साइन नहीं है। अगर इस एरिया के ऊपर बहुत ज़्यादा रेखाएं हों तो नेटिव को एंग्जाइटी की दिक्कत होती है, लेकिन यहाँ पर एक बेहतर मेंटल स्टेबिलिटी इस तरह का चंद्र पर्वत नेटिव को प्रोवाइड करता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है, तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।